नमस्कार दोस्तों मैं हूं माईशू और आप देख रहे हैं सिटी हल चल खबर जरा हट कर शहर और गाउन दिन हो या रात हर छोटी और बड़ी खबरों को लेकर हम हैं आपके साथ जी हां हम कराते हैं आपको दिन बर की तमाम ताजा खबरों से रूबरू और आए निजर डा आते हैं आज के अलड़ा इस पर का अफरन करते महले वासों ने उक्त यूवक को पकड़ दिया पिछले कई महां से ख़तोली से कई बच्चे लापता चल रहे हैं आशका जता जा रही है कि इसमें पकड़े गई यूवक के गैंग का हाथ है कजबा कातोली में नशे का कारोबार तेजी से फलफूल रहा है जिसकी चपेट में मासूम बच्चे आ रहे हैं कस्बे में भांग के ठेके की आड में चरस और कांजे जैसी नशीली पदार धड़ले से बेचे जा रहे हैं नशीली पदार बेचते कुछ लोग सिटी हल्चल के कैमरे में कैद हो गए ये लोग में रोड पर बैट कर यूवाओ के बवीशे से खिलवाड कर रहे हैं शनिवार को राष्टे लोगदल के राष्टी ए अध्यक्षी चोदरी अजीज सिंग जनपर शामली के जलालाबाद में आयोजीत सदभामना रैली में शामिल हुए जहां पूर्व चेर्मेन जलालाबाद अश्राफ अली खां और वर्तमान चेर्मेन चोदरी अब्दुलकपार ने अपने सेक्डो समर्थकों के साथ राष्टे लोगदल की सदस्यता ग्रहन की इस तोरान चोदरी अजीज सिंग ने सभी का स्वागत किया वहीं उन्होंने कहा कि परदेश के सभी समाजों को एक साथ मिलकर सामपरदाइक ताक्तों के विरुद संगर्श करें इसी बात को लेकर वहब परतिक चिरे में सद्भामना रेली का आयोजन कर रहे हैं उन्होंने सभी धर्मों के लोगों से आपसी भाहिचारे को बढ़ावा देने और भाजपा के विरुद लड़ाई लड़ने के लिए रालोट का साथ देने की अपील की सद्भामना रेली में पूर्वसांसद अमीर अलमखा, पूरु मंतरी योगराज सिंग, पूरु विधायक राजेश्वर बंचल मौजूत रहे जो हुआ उसको भूलो, आगे से खट्टे हो जाओगे तो बचोगे, मना ये किसी को छोड़ने वाला नहीं है मोडी मुझा फर्णगर की जिलाकारागार से एक बार फिर नया मामला सामने आया है, जहां एक बंदी के द्वारा सेलफी फेस्बुक पर अपलोड की गई मामले की जानकारी मिलते ही जिलाकारागार परशासन के हाथ पाउँ फूल गए, महीं कुछ समय के बाद इस अभी फोटो फेस्बुक से हटा दिये गए सोचने वाली बात यह है कि इतनी सकती के बाद भी जेल के अंदर मॉबाइल आया तो आया कैसे जेल अधिक्षक इस मामले में चांच और कारवाई की बात कर रहे हैं, वहीं इस मामले का संग्यान उच्चा दिकारियों ने भी ले लिया है शहर कोतवाली छेतर के शाहबुदिन पूर रोड आयशा मस्जिद के पास एक पन्नीचर के गोदाम में सुबह के समय शोट सर्किट के चलते भीषण आग लग गई जिससे छेतर में अफरा तफ्री मज गई लोगों ने भरी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया वहीं गोदाम में रखा लाख रुपे का सामान चलकर राख हो गया आग बुचाने के दोरान खोदाम स्वामी पीज जूलत गया अब ना जाने कोन था क्या था यह अग लग देगा अब लग देगा पर दिया हैं और उपर जो है बिद्लिंग में जो पत्कर वगए कजवा चांसर के महला हुसेन पूरा में इंडस टावल लिमिटेड दुवरा अवैद रूप से मोबाइल नेट्रोक टावर का निर्मान किया गया है जिसके संबन्द में नगर पंचा जांसर दुवरा कमपनी को कहीं बार नोटिस भी चारी किये गए लेकिन कमपनी अपनी मनमानी पर उतारू है जिसके चलते अब तक भी टावल नहीं हटाया गया घनी आबादी में टावल लगने के कारण लोगों में भैबी ब्याप्त है उत्तर परदेश के जिले लखेंपूर खीरी के सदर कोतवाली छेतर के गाउं पिपरिया में एक निर्मान दिन मकान में अचानक करंट फैल गया जिसकी चपेट में आने के कारण दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई वहीं तीन लोग खायल हो गए जिने इस्तान चिकिस्टालिय में भरती कर आया गया वहीं मर्तकों के परिजन चिकिस्टालिय पहुंचे जहां परिजनों में कोहरा मज गया उत्तर प्रदेश के जिले रामपुर के सिविल लाइन साना छेतर के एनस चोबिस पर तेज रफ़तार कार और दो बाइकों की जोरदार प्रिणत हो गई जिसमें कार में भीशन आग लग गई हाथते में एक बाइक सवार की मौत हो गई जबकि कार सवार सही तो दो लोग कंभी रूप से घायल हो गई मामरे की सुजना पर पुलिस बोके पर पहुंची और दोनों घायलों को चिकिस साले में भरती कराया वहीं पुलिस ने मरतक के शाव का पंचना माभर कर पोस्ट मार्टम के लिए बिजवा दिया है जनपत बिजवनोर के नगीना में सहकारी कताई मील वर्ष 2001 में बंद हो गई थी जिसका बकाया भुकतान आज तक भी मजदूरों को नहीं मिलतका है जिसके लिए मजदूर संग संगर्ष करता रहा है वहीं सभी सहकारी कताई मीलों के मजदूर संग के अध्यक्षों ने फैंसला लिया है कि यदि उनका बकाया भुकता नहीं किया जाता तो वह उननीस मार्ट को लखनवों में आतम दाह करेंगे में कताई मिली इंजिन का धक्षु शिर्य रामसिक तो प्रदेश में गारा कताई मिले हैं उस में दूरों का तंखा दो हजा चुड़ानवे से लिए अने से चुड़ानवे से लिए कर दो दस तक बताए उस बकाया तंखा के लिए हम सरकार्षे मांग करते आ रहा है प्रदेश के जिले रामपूर के टांडा थाना चेतर के भगतपूर मोड पर पुलिस ने वाहन चेकिंग अभ्यान चलाया जहाँ पुलिस ने चेकिंग के दोरान एक पिकप गाड़ी से 49 पेटी अवे शराब बरामत की महीं गाड़ी चालक और अन्य दो लोग मौके से फरार हो गए पुलिस ने गाड़ी और शराब को कपजे मिले कर अग्यास लोगों के विरुत मुक्रदमा तर्ज कर लिया जनबा शामली के कजबा थाना भवन में मुख्यमंतरी को की गई राशन डीलर की शिकायत पर पूर्ति विभाग की टीम ने घर घर जाकर पात्र अपात्र व्यक्तियों की चांच की जहां टीम को कहीं खामया मिली वही टीम ने चांच के बाद कारवाई की बात कई है शिकायत करता की माने तो टीम को मौक्य पर कहीं खामया मिली है लेकिन वैं खाना पूर्तिकर वापस लोट रही है कस्बा चांसट में दो अलग अलग इस्थानों पर अब हुई मारपीट में दो लोग खायल हो गए जहां गाओ कवाल में पप्पू पुतर जहिरुदीन को उसके ही दिस्तेदार ने आपसी रंजिश के चलते मारपीट कर घायल कर दिया वही काओ साथपुर निवासी सुन्दर लाल पुतर मांगे राम को उसके पड़ोची ने दो अन्य लोगों के साथ मिलकर मारपीट कर घायल कर दिया जिने सीएस्थी में भर्ति कराया गया वही पुलिस ने तहरीर लेकर कारवाई भी शुरू कर दी है जर्पा शामली के कजबा कैराना निवासी विभायता ने अपने पती और ससुराल पक्त के लोगों पर मारपीट करने का आरोप लगाते हुए कैराना पुलिस को तहरीर दी है जहां महिला ने बताया कि अतरीक्त दहेच की मांग को ले कर उसका पती और ससुराल पक्स के लोग रोजाना मारफिट करते हैं महिला ने पुलिस से कारवाई की मांग की है उत्तर परदेश के जिले रामपूर की मिलक तहसील में भारते किसान यूनियन के बैनर तले किसानों ने उपजिलादिकारी कारेले पर धन्ना परदशन किया जहां किसानों और जनहित की 13 सुत्रिय मांगो को लेकर एक ग्यापन उपजिलादिकारी को सोपा गया समस्याओं का समादान ने होने पर भारते किसान यूनियन एनिशित कालिन धन्ने की चेताव निदी है कि कुछ मांगों के संदर में इन्होंने मांग पतर दिया था जिन जिन बुर्मागों समझने थे उनको बिला के उसे बाफ्ता करा देगे लिए और हर बंदुपर कारिवाई हैं वो बता दिया गया है और आज की समस्याओं का रहे हैं एक हमारा इंटरकालेज हैं यहांपर तो एक सब्सक्राइब करें लाइन जा रही है वो इतनी खतनार लाइन है कि पींचार फिट नीचे से खिश लेती है तो उसके नीचे चोटी जन्वने बच्चे पढ़ते हैं और जंता भी वहां रहे हैं सब लोग रहे हैं तो बहुत बड़ा खत्रा बना वहा है वहाँ बह इस दोरान सदस्ट द्वारा अपने छेत्रों की समस्चाव से अफगत कराया गया विखासकारों की स्थितिकी जानकारी भी दी गई भोपारोड इस्तित HD College of Commerce में रंगोली प्रतियोगता का आयोजन किया गया जिसमें BSC Home Science की छात्राओंने प्रतिबाग किया इस तोरां छात्राओंने विविन संदेशों को लेकर रंगोलिया बनाई वहीं प्रतियोगता में प्रतियोगता में प्रतियोध्य और किरते सांपराप्त करने वाली छात्राओं को पुरूशकार भेट कर सम्मानित किया गया तो इससे के लिए काम ना करती हूं कि इस तरह के आगे भी हम प्रोग्राम आजन करते रहेंगे और उमीद है कि और जादा स्टुरेंट पाटिसिपेट करते रहेंगे